हमारे बीच में ALLAHABAD म्यूज़ियम से डॉक्टर ओंकार वानखेड़े सर आए हुए हैं। आप बहुत ही गंभीर विचारक हैं। आप पहली बार यहाँ आए हैं एक वक्ता के रूप में। आपसे निवेदन है कि समय का ध्यान रखते हुए अपनी बात कहें। मुझे लगता है 12 मिनट 13 मिनट एक वक्ता के लिए पर्याप्त है, क्योंकि हमारे बीच में अन्य लोग भी हैं। वानखेड़े सर।
परम आदरणीय पूज्यपाद गुरुजी और बुद्ध के बाद जो सबसे बड़ा नाम लिया जाता है पूरे विश्व में, वो है महात्मा संत KABIR जी। मंच पे बैठे सभी साधुगण और हमारे सामने जो विशाल जनसैलाब साधकगण साधिकाएं, ये बहुत ही अनुपम एक दृश्य हमारे बीच है कि ऐसे जो अवसर जीवन में जो प्राप्त होते हैं वो बहुत विरले होते हैं। वो भी तब वो उस परंपरा के लोगों के साथ जो शास्त्रों की बात नहीं करते, वो भी तब जिनको किसी भी वेद और पुराण और किसी चीज़ से कोई लेना देना नहीं है। ऐसे लोगों के साथ जब हम दृष्टिपात करते हैं तो हमारी भी दृष्टि तेजोयमान होती है। और ये जो अवसर हमें देवेंद्र जी ने जो दिया, उसके लिए मैं आपका बहुत बहुत ऋणी हूँ। इस माध्यम से ही सही मुझे आपके बीच कुछ बोलने का, कहने का ये सुअवसर प्राप्त हुआ।
जब हम KABIR जी को देखते हैं, सुनते हैं और उसके बाद में समझते हैं और उनके बारे में जो मनन करते हैं, तो सब लोग अपने अपने तरीके से, अपने अपने दृष्टि से KABIR जी को देखते हैं। क्योंकि KABIR है ही ऐसे कि जैसा ही आपका स्तर होगा, जैसा ही आपका दर्शन होगा, जैसा ही आपकी परिपक्व दृष्टि होगी, उसी तरह से आप KABIR जी को देख सकते हैं। जैसे अभी सब लोग एक ही यूज़ करते हैं और बहुत ही मार्मिक और बहुत ही बड़ी है उनके वो सूक्ति। मैं कहूँ आखन देखी, तू कहे कागज लेखी। अगर इसी को अगर लेते हैं तो वो उस अवस्था में कहते हैं जब पूरे समाज में, मध्यकाल का लीजिए या उसके पहले का लीजिए, जिस समाज में पूरा का पूरा समाज केवल शास्त्रों के पाखंड के कारण वो गुलाम होता चला जाता है, उसी को एक तरह से वो बहुत बड़ा विस्फोटक सवाल पूछते हैं और सीधा सीधा कहते हैं, मैं कहूँ आखन देखी। आखन देखी का अर्थ केवल मैं आंख से आपको देखता हूं उतना ही नहीं है। जो आंख से जो देखता है वो दो प्रकार का होता है। अगर वो साधक अपने गुरु से आशीर्वाद प्राप्त है तो उसकी जो आंख जो है बाहर न होके अंतर्मुखी होती है, और जैसी अंतर्मुखी होती है तो उसको जैसे जो चार स्टेजेस जो है आध्यात्मिकता के, उसका पहले स्टेज में तो पार कर ही लेता है, जिसको हम कहते परा, यानी परचित्त ज्ञान। तो परचित्त ज्ञान जैसा ही हम लोगों को होता है तो आपके मन में क्या चल रहा है, आपके हृदय में, आपके चित्त में कितने विचार आते हैं, उसी तरह से वो आपको समझता है, तब वो कहता है कि मैं कहूँ आकन देखे। और उसको जब वो लोगों के सामने रखता है तब वो कुछ बंधन बचते नहीं हैं, क्योंकि उसके बाद के जो अवस्था को वो धीरे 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 जब अग्रसारित होता है तो परा पश्यंती मध्यमा वैखरी के स्टेज में जब पहुंचता है, वो KABIR को हम सामान्य भाषा में जब बोलते हुए देखते हैं तब अद्भुत होता है। और ये कहीं एक बहुत बड़ा हम लोगों के उपकार हुआ है पूरे विश्व के ऊपर। KABIR जैसा महात्मा हमारे बीच आया और हम लोगों को बहुत कुछ देखा। और वही महात्मा जब हमें ये कह के बताता है, देखो विनयता देखिए, कुल मर्यादा खोई के खोजिन पद निर्वाण। वो देखिए इतना बड़ा महान संत, इतना बड़ा ज्ञाता, वो कहता है कि कुल मर्यादा खोई के खोजिन पद निर्वाण, अंकुर बीज नशाय के नर विदेही थान। कितनी बड़ी बात बोलता है। पूरे अपने यानी बुद्ध को, वो श्रमण परंपरा के महान चिंतक को याद करता है, जिसने अपने पूरे कुल और मर्यादा का छोड़ के खो दिया, अपने आप को सर्वस्व निछावर किया और उन्होंने निर्वाण पद की प्राप्त की। और अंकुर बीज को नशाए के, यानी स्वयं और अपने पुत्र को भी उस मार्ग में लाके उन्होंने विदेही थान प्राप्त किया। विदेही कौन होता है? विदेही वही होता है जो वैखरी और एक तरह से सहज ध्यान करते करते समाधि के अवस्था में निरंतर रहता है, वो विदेही पुरुष है। ऐसे विदेही की वो व्याख्या करते हैं। यह है KABIR, यह है KABIR. ऐसे KABIR को जब हम देखते हैं तो वो KABIR समाज का आडंबर देख के द्रवित होते हैं, कभी कभी कठोर होते हैं, और वो उतना ही जबरदस्त सवाल भी पूछते हैं कि ये क्या कर रहे हैं भाई साहब, हम लोगों को कुछ तो एक जैसा मानो, ये कुछ नहीं है, ये दो ही जातियां हैं पूरे समाज में, एक स्त्री की और पुरुष की, बाकी कोई जाति नहीं है। और आप कई जातियों में ये समाज को बांट के पूरे शत विच्छिन्न कर रहे हैं पूरे सामाजिक अवस्था को। तब वो कहते हैं कि आपको अगर गुरु को अगर समझ गए, आपको अच्छा गुरु अगर मिला, तभी आप उस अवस्था को जा सकते हैं, अदरवाइज वो अवस्था आपको मिलेंगी ही नहीं। फिर हम लोग ऐसे ही भटकते रहेंगे, पूरा पूरा जीवन ऐसे ही चला जाएगा।
और उनको जब बहुत कड़ा होना पड़ता है, वो बोलते हैं, निगुरा बाभन न भला, निगुरा बाभन न भला, गुरुमुख भला चमार। निगुरा बाभन न भला, गुरुमुख भला चमार, देवतन से कुत्ता भला, देवतन से कुत्ता भला, भोकत बैठे द्वार। यह है KABIR. हम तो मंदिर में, मस्जिद में बांटते जा रहे हैं, समाज में बांटते जा रहे हैं। हम लोगों का एक अस्तित्व नहीं, हम पता नहीं हमें कौन कौन लेके बेच रहा है और हम बढ़ते जा रहे हैं। ऐसे KABIR को जब हम सुनते हैं, हम देखते हैं तो धन्य होते हैं। वाह KABIR. ये ऐसे जो अवतारी पुरुष जब पैदा होते हैं तो कई बड़े बड़े काम करते हैं, बड़े बड़े काम करते हैं। और हम तो ऐसे SANSTHAN में आज इधर बैठे हैं, PARAKH, ये पारखियों का स्थान है। और हमारे हाथ PARAKH के लिए क्या है? पारखियों के हाथ में एक हमारे बीजक भी दिया है। बीजक क्या होता है? बीजक क्या है? गुप्त धन को, गड़ा हुआ अगर गुप्त धन है उसको खोजने के लिए जो एक तंत्र है उसको बीजक कहते हैं। और वो बीजक के माध्यम से हम लोग पारखी होते हैं। तो फिर KABIR कहते हैं, बीजक वित्त बतावे, बीजक वित्त बतावे, वित्त जो गुप्ता होय। बीजक वित्त, बीजक, हाँ, बीजक वित्त बताए, जो वित्त जो गुप्ता होय। आप मुझे बताइए, गुप्त ज्ञान हम लोगों के बीच में वो इतनी बड़ी गुड़ बानी डाल देते हैं, कठिन है। ये गुप्त ज्ञान आप में भी है, सब लोगों के अंदर है, उसको ढूंढना है हम लोगों को पार की नज़र से। और पारखी जो है वो सहज ध्यान से आदमी को सहज बनने में जितना आप अच्छे हो जाते हैं, जितने सरल हो जाते हैं और आप अपने आप में चिंतन करते हैं, मनन करते हैं, तब आप सीधे सीधे उस परमोच्च शिखर तक पहुंचने की चेष्टा करते हैं, प्रयास करते हैं। और यही KABIR हम लोगों को बताते हैं, आप मंदिर में, मस्जिद में, देवताओं में छोड़ के आप अपने आप में एक दूसरे को देखो, क्योंकि आपके अंदर ही वो सब कुछ है।
आप अगर ये नहीं देखेंगे तो कुछ नहीं देख पाएंगे। फिर वो कहते हैं मंदिर में तो भूत बैठे, मंदिर में तो भूत बैठे, मस्जिद में सिर्फ सफाई है। दोनों लोगों को एक साथ वो एकदम मानवता का संदेश देते हुए कहते हैं मंदिर में तो भूत बैठे, मस्जिद में सिर्फ सफाई है, दिल दरगाह में नूर झलकता, वही घर खास खुदा का है। साहेब जिंदगी साहेब, हम अपने क्लेश मिटाएं, विकारों से मुक्त हो और नए समाज के संरचना हम ही लोग कर सकते हैं। वो पूरे लोगों की, ये ऐसे ही लोग होते हैं जो क्रांतिकारी, क्योंकि KABIR जो थे महान क्रांतिकारी दार्शनिक थे। इनके जैसा कोई क्रांतिकारी हुआ ही नहीं दार्शनिक इसमें। ऐसे में अगर हम KABIR जी को एक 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 अगर छोटी छोटी बात भी अगर देखते हैं और उसको उतारते हैं तो हमारा जीवन जो है, ये प्राप्त जो हुआ जीवन है, वो धन्य हो जाएगा। और ये धन्य जीवन ही आपको गुरुपद पे पहुंचाने का, परमोच्च शिखर पे पहुंचाने का, एक सहज आदमी बनाने का एक रास्ता दिखाता है। यही है KABIR जी का जो वाणी है, वो हम लोग आम आदमी के लिए आम आदमी बनाना है। और अगर हम आम आदमी बनने के लिए अगर प्रयासरत रहते हैं तो हम लोगों को KABIR बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। फिर लोग उसको कुछ भी बोले, कोई उसकी उत्पत्ति कहीं लगा दे, कोई किसको बोले, कुछ कुछ भी बोले, उसे कोई मतलब नहीं है। KABIR ने नई समाज की रचना की। वो बहुत बड़ा दार्शनिक तो है ही, लेकिन वो बहुत बड़ा सामाजिक क्रांतिकारक भी है। अगर KABIR ऐसे नहीं होते तो एक तरफ इतने सारे संतों की पूरी लाइन खड़ी है, दूसरे तरफ एक दूसरे KABIR जी खड़े हैं और पूरे लोगों को एक स्वर में आवाज़ देते हैं और सभी के जितने बड़े बड़े किले थे वो ढा देते हैं। ऐसे महामानव को कौन नहीं बोल देगा कि भैया ये सदी का बहुत बड़ा, ये विश्व का बहुत बड़ा क्रांतिकारी दार्शनिक संत है। ऐसे KABIR जी को और हमारे बीच में जो गुरु जी बैठे हैं, उन गुरु जी ने हमें जो अवसर दिया, मैं ये अवसर को एक अपनी पुण्याई समझता हूँ। और लास्ट में, अंतिम में मैं छोटी सी एक कहानी बृहदारण्य की है, वो बता देता हूँ, क्योंकि ये जो परंपरा हमारी जो पूरी चलती आ रही है वो काफ़ी प्राचीन परंपरा है। KABIR जी ने वेद वगैरह का सभी का व्याख्यान किया है अपने इसमें। तो एक छोटी सी कहानी है, वो ये है कि याज्ञवल्क्य और जनक के बीच एक वो भी एक यायावर होते हैं, आजीवक होते हैं, तो वो उनका सुसंवाद होता है। वो संवाद में याज्ञवल्क्य को जनक पूछते हैं कि हम आपको कुछ पूछ सकते हैं, जिज्ञासा है, जैसे हम लोग हमारे गुरुजी को भी पूछते रहते हैं। तो वो पूछते हैं, ये गुरुवर हम आपसे निवेदन हमारा इतना ही है कि ये ज्योति कहाँ से आती है? तो वो कहते ज्योति सूरज से आती है। बोलते सूरज अगर नहीं है तो ज्योति कहाँ से आती है? तो कहते ज्योति ये चांद से आती है, चंद्रमा से आती है। वो कहते कि चंद्रमा भी नहीं है तो ज्योति कहाँ से आती है? तो कहते कि ये ज्योति जो है अग्नि से आती है। और फिर कहते कि अग्नि भी नहीं है तो ज्योति कहाँ से आती है? तो कहते कि ये ज्योति जो है ध्वनि से आती है। और वो कहते कि ध्वनि भी नहीं है तो फिर ज्योति कहाँ से आती है? तब वो कहते कि ज्योति जो है हमारे अंदर जो चेतन है, वो चेतन को जो हम मनन करते हैं और चेतन को पाने को अपने चित्त को उसके अनुरूप ढालते हैं, वो चेतन के अंदर जो मौन से हम लोग चेतन को देखते हैं, तब वो चेतन से ज्योति आती है। और वही है बुद्ध का अतदीप भव, वही है KABIR जी की सहज समाधि, यही है सहज ध्यान, और यही है हम दो सब लोगों का मिलन। यही ज्योति है। जो ये ज्योति जितनी जिसकी प्रखर होगी, जो ये ज्योति जिसकी गुरु से जितनी परिमार्जित होगी और वो कृपा दृष्टि से युक्त होगी, तब हम सब लोगों की ज्योति बढ़ेगी। और हम जो बड़े बड़े हमारे बीच में जितने भी लोग बैठे हैं उन लोगों को समझने के लिए हमारे चित्त के विकार को धीरे धीरे कम करते हुए हम हमारी ज्योति भी हम प्रज्वलित कर पाएंगे। और यही प्रदीप हम सब में जलाने के लिए हम सब यहाँ बैठे हैं। तो मैं फिर से अभी मैं मेरा विराम लेता हूँ, मेरा समय भी मैं पूरा खराब समाप्त हुआ है। और इसी को मैं कहूँगा कि यही ज्योति लेके हम साथ में जाएं और ये ज्योति जन जन तक फैलाएं, जो ये पूरे विश्व को हम KABIR जी के दर्शन के द्वारा प्रज्वलित करें, प्रदीप्त रहे, चिंतन चिंतन उसको जलते हुए रखे।
बहुत बहुत धन्यवाद ओंकार वानखेड़े साहब, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
साहेब बंदगी, साहेब बंदगी, साहेब बंदगी।
आप पहली बार आए हैं, आपकी जो मदर टंग है वो मराठी है और बावजूद इसके आप KABIR साहब की वाणी को सही ढंग से कह रहे हैं। जिस ढंग से हम कहते हैं और समझते हैं उसी ढंग से आपने कहा। आपका बहुत बहुत आभार है। हमारे बीच में लखनऊ से धर्मदास साहब आए हुए हैं, धर्मदास पासवान साहब। पासवान साहब से निवेदन है कि स्टैंड पर आएँ और कुछ देर आप अपनी वाणी से हम लोगों को लाभान्वित करें। आप बहुत ही गंभीर व्यक्तित्व के धनी हैं, विचारपूर्ण वक्तव्य देते हैं। बस थोड़ा ध्यान देकर के आप लोग सुनेंगे श्री पासवान साहब को।
पूजनीय वंदनीय संत समाज, मंच पर विराजमान बड़े बड़े वक्ता, प्रवक्ता, विद्वान, पूरे देश से पधारे भक्त, KABIR प्रेमी, देवियों सज्जनों, सबसे पहले मैं संत शिरोमणि श्री KABIR साहब को नमन करता हूँ।
जिनके नाम पर आज हम सब यहाँ इकट्ठे हुए। उसके बाद मैं स्मरण करता हूँ सदगुरु श्री अभिलाष साहब को, जिन्होंने KABIR दृष्टि दी हमें, और उसकी then है कि ये जन सैलाब यहाँ उपस्थित है। ऐसा जन सैलाब मैं पहली बार देख रहा हूँ, पहले कभी नहीं देखा, बरसों से मैं देखता रहा हूँ। ये प्रयागराज की भूमि त्रिवेणी कही जाती है, जहाँ भौगोलिक स्थिति के कारण तीन नदियाँ मिलती हैं, जिसमें स्नान करके लोग स्वर्ग पहुँचते हैं। एक त्रिवेणी यहाँ विराजमान है। संत समाज, विद्वत समाज और भक्त समाज। उस प्रयागराज में जो कुंभ है, जहाँ मेला लगता है, त्रिवेणी नदियाँ, तीन नदियों का संगम है, उसमें स्नान करके स्वर्ग कोई पहुंचता है या नहीं, इसका प्रमाण कहीं उपलब्ध नहीं है। लेकिन इस संगम में विचारों में निमग्न होकर के बहुत से कुंठाओं से ऊपर उठने वालों की इतनी भीड़ है, ये स्पष्ट है, ये प्रमाण है। संतों के बीच में KABIR वाणी की बात करना, भक्ति उपदेश की बात करना बेईमानी होगी, इसलिए मैं उन बातों की चर्चा नहीं करूंगा। संत KABIR साहब के संदर्भ में इतना मैं आज सोचता हूं कि इस विचार गोष्ठी का विषय होना चाहिए था, कितना प्रासंगिक है KABIR साहब। KABIR साहब की प्रासंगिकता क्या है आज?
विद्वान लोग बैठे हैं, विश्वविद्यालय से भी लोग हैं। विश्वविद्यालय में जो पढ़ाया जाता है उसमें KABIR साहब को नहीं पढ़ाया जाता, उनकी जो बातें पढ़ाई जाती हैं वो KABIR साहब के विचारों तक नहीं पहुंचती है। अभी मैं इतना ही तक कहना चाहूँगा। बाकी <clears throat> अगर KABIR साहब को समझना है और आज की प्रासंगिकता, तो मैं भारत के संविधान के शिल्पकार डॉक्टर अंबेडकर को स्मरण करना चाहता हूँ और संविधान के निर्माताओं को धन्यवाद देना चाहता हूँ। भारत 11वीं सदी से करीब करीब विदेशियों के कब्जे में रहा। मुसलमान वंश के बहुत से शासक राज्य किए, फिर आखिरी में अंग्रेजों ने राज्य किया। हमारे यहाँ राजा बहुत थे, लेकिन सब उनके अधीन हुआ करते थे। उसी बीच में KABIR साहब का जब जन्म हुआ 1398 में और प्रौढ़ हुए, तो उन्होंने जो समाज को देखा वो एक दृष्टि उन्होंने दी और उस दृष्टि का मूल्यांकन डॉक्टर अंबेडकर ने किया। भारतीय संविधान के निर्माण की जब जिम्मेदारी उनको दी गई, उस समय असमंजस में थे हम लोग कि कैसा नियम होगा, किस रास्ते पर देश चलेगा, हिंदू होगा, मुसलमान होगा, सिख होगा, राजा होगा, गरीब होगा, किसकी चलेगी, किसके पास ताकत होगी। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर साहब ने पूरे बीजक का निचोड़ भारतीय संविधान के प्रियम्बल में रखा, प्रस्तावना में। जिन्हें संदेह हो प्रियम्बल को बार बार पढ़ें और उसका विश्लेषण करें और फिर बीजक पढ़ें और KABIR साहब की वाणियों को पढ़ें।
बंधुत्व, संप्रभुता, स्वतंत्रता, वैचारिक स्वतंत्रता, आर्थिक स्वतंत्रता, धार्मिक स्वतंत्रता, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, ये जितनी स्वतंत्रता है ये सभी KABIR साहब से लिया गया है। KABIR साहब ने इस बात की आंदोलन नहीं की थी, लेकिन अपने आचरण में रखा था। उन्होंने रूढ़िवादियों पर और अन्य विषमताओं पर इतना कटु आलोचना किया, अगर आज होते तो शायद 6 इंच उनका कलम हो गया होता, नहीं चल पाते। आज कुछ दिन पहले 59 विचारकों ने, विद्वानों ने एक पत्र लिखा प्रधानमंत्री को कि कुछ अव्यवस्था है समाज में, उस पर ध्यान दें। उन पर मुकदमा, देशद्रोह का चला मुकदमा। ये अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की बात कर रहा हूं। और KABIR साहब उस समय अभिव्यक्ति के इतने धनी थे, कैसे कैसे शब्द बोले, आज मैं बोलूं तो शायद बहुत लोगों को अच्छा नहीं भी लगे, जो बीजक में है, विद्वान सभी जानते होंगे। उस समय राजा महाराजा हुआ करते थे। अब आज के जो नए राजा महाराजा हैं, राजनीति के माध्यम से जो समाज को संचालित करते हैं, उनके आचरण और व्यवहार में इतनी विषमता है जो KABIR साहब के विचारों से मेल नहीं खाता। धर्म के नाम पर जो समाज में और राजनीति में परिचर्चा है, हिंदू मुसलमान आज भी जीवित है। KABIR साहब के समय में भी इतना नहीं था जितना आज है, लेकिन बंधुत्व की चर्चा नहीं है, PREM की चर्चा नहीं है, स्वतंत्रता की चर्चा नहीं है।
आर्थिक स्वतंत्रता, सामाजिक स्वतंत्रता, धार्मिक स्वतंत्रता, ये संत KABIR साहब ने हमें दिया था। और मैं समझता हूँ कि यहाँ जितने लोग पधारे हैं उन्हें उसका संदेश मिलता रहा है, उसे जीवन में उतारें और सबसे PREM करें, यही सबसे बड़ा संदेश है। नमस्कार।
बहुत थोड़े में वो कैसी बात कह रहे थे। जो एक प्रबुद्ध व्यक्ति होता है, जो एक विचारवान व्यक्ति होता है, उसे एक दर्द होता है अपने समाज को देखकर, कहाँ जा रहा है मेरा देश। गांधी जी 78 साल के हुए थे तो किसी ने उनको बधाई दी, तो उन्होंने कहा अब मेरा जीने का मन नहीं करता है, अब जो कुछ भी हो रहा है वह मेरे सिद्धांतों के खिलाफ हो रहा है, अब मेरी जीने की कोई इच्छा नहीं है। जो आदमी विचार करता है, जो आदमी सोचता है, वह चीज़ों को होते हुए देखता है, उसे दर्द होता है। धर्मदास साहब जो बोल रहे थे, उनकी पीड़ा ये वाजिब है। शायद KABIR आज के समय में हम कहते हैं कि मुसलमानों के ज़माने में उन्होंने अपनी बात कही, लेकिन उन्हें बहुत स्वतंत्रता मिली। 120 बरस तक अगर आदमी जीवित रह गया, पूरी उम्र जिया, तो इसका मतलब है उन्हें पूरी स्वतंत्रता थी अपने विचारों की। बहुत बहुत धन्यवाद धर्मदास साहब। हमारे बीच में ALLAHABAD से हमारा एक जाना माना नाम श्री पवन जायसवाल वो उपस्थित हैं। आपने हमारे निवेदन को स्वीकार किया, अब हमारे बीच में उपस्थित हुए, आपका बहुत बहुत धन्यवाद श्री पवन जी।
मंच पर विराजमान परम आदरणीय गुरुवर, आपको मैं सादर प्रणाम करता हूँ। गुजरात से पधारे संत महाराज जी को मैं प्रणाम करता हूँ। इस मंच पर बैठे आप सभी संत गणों का मैं हार्दिक अभिवादन करता हूँ। मेरे बड़े भाई KABIR को तो मैंने बचपन में ही आत्मसात कर लिया था। तो मेरे बड़े भाई देवेंद्र जी, जिनसे मैं चर्चा करता रहता हूँ, ऊर्जा हासिल करता रहता हूँ, ऊर्जा का आदान प्रदान करता रहता हूँ, मैं उन्हें भी सादर प्रणाम करता हूँ। आज बड़ा सकुशल संचालन कर रहे हैं। साथ ही उद्यान विभाग के प्रमुख अधिकारी वानखेड़े साहब, मैं आपको भी प्रणाम करता हूँ। इस मंच पर प्राण प्रतिष्ठित श्री अभिलाष साहब, मुझे उनके साथ समय बिताने का बड़ा अवसर मिला। उनके साथ वित्त में, कर में मैं बातें करता था, ये मेरा सौभाग्य था। मैं उन्हें भी यहाँ से प्रणाम करता हूँ। आप सभी पधारे हुए, हिंदुस्तान के कोने कोने से पधारे हुए आप सभी KABIR के मानस पुत्रों को, पुत्रियों को मैं यहीं से बंदगी करता हूँ। इस मंच पर एक ऐसी विभूति बैठी है जिसे सुनने को बार बार मन करता है। कर क्षेत्र से, वित्त के क्षेत्र के एक पुरोधा, जिन्होंने इतिहास पे भी अपना अधिकार जमाया हुआ है। साहब की बंदगी में उन्होंने रिसर्च किया है। मुझे 41वें समारोह में आपको सुनने का सुअवसर मिला था। साथ ही कई और मंचों पे भी आपके विचार, सुविचार सुनने को मिला था। ऐसे परम आदरणीय मेरे बड़े भाई सीनियर IRS officer Shri Subachan Ram साहब को मैं हृदय से प्रणाम करता हूं। मित्रों, आप सबका सौभाग्य है कि आज आप कुछ ही पलों बाद, मैं बहुत ज़्यादा नहीं खींचूंगा, कुछ ही पलों बाद उनके विचारों को आप सुनेंगे। जब देवेंद्र जी, जब मैंने पेपर में पढ़ा, जब देवेंद्र जी मुझे आमंत्रण दिया, तो मुझे आज यहाँ पे अपने विचार प्रकट करने से ज़्यादा अपने बड़े भाई राम साहब की वाणी को सुनने की ज़्यादा उत्कंठा थी, और शायद मैं बहुत भाग्यशाली हूँ कि उनके बगल में बैठने का मुझे अवसर प्राप्त है। मैं रेखा चित्र बनाऊंगा, रंग मेरे बड़े भाई भरेंगे। यहाँ पे एक आप देख रहे हैं, यहाँ वाद्य यंत्र बैठे रखे हैं। वाद्य यंत्रों, जो वाद्य यंत्र होते हैं, इनसे ध्वनियाँ निकलती हैं। कुछ यंत्र ऐसे होते हैं जो चमड़े से बनते हैं, कुछ तारों से होते हैं, कुछ सांस से फूके जाते हैं, बांसुरी, वीणा, सितार। इन यंत्रों की एक मर्यादा होती है, इन मंत्रों की, इन यंत्रों की एक मर्यादा होती है। इसमें सप्तक होते हैं और इनको बजाने वाला या इनको गाने वाला एक व्यक्ति होता है, उसके भी अपने एक कर्ण मीण सप्तक, उसके भी अपने एक पिच होती है जिसमें वो गाता है।
एक शब्द है मंद स्वर, जो हृदय से निकलता है। एक शब्द है मंद स्वर जो हृदय से निकलता है। एक शब्द है जो कंठों से निकलता है, मध्य स्वर। मंद के बाद मध्य आया। और जो ब्रेन, जहां दिमाग लगा दिया गया, वहां पे तार सप्तक हो गया। तो मंद सप्तक, मध्य सप्तक और तार सप्तक, ये सीमाएं हैं वाद्य यंत्रों की। इसके बाद कोई सप्तक नहीं लगता है, कोई सप्तक नहीं लग सकता है। अब उसके ऊपर का आपको सप्तक लगाना है, रम जाना है KABIR में, साहब बंदगी में रम जाना है। अभी मेरे बड़े भाई साहब आपको रमाएंगे यहाँ पे, रमा के तब यहां से छोड़ेंगे आपको। तो वो जो रमना है वो केवल मनुष्य कर सकता है, KABIR कर सकता है, तब कर सकता है जब हृदय में KABIR होगा। कहते हैं ना कबीरा, जब हम पैदा हुए तो जग हंसे हम रोए। बच्चा रोने लगता है और नहीं रोता है तो रुलाया जाता है, डॉक्टर उसको रुलाता है कि उसकी चल रही है कि नहीं। और कुछ हम भावार्थ में लेके चल रहे हैं, चूंकि सभी विद्वान यहाँ बैठे हैं। कहते हैं KABIR कि जब तुम जाओ तो कुछ ऐसा करो कि जग रोए और तुम हंसते हुए जाओ। तो तभी संभव हो पाएगा जब आपको हृदय का एंटीना, हृदय का रडार, हृदय का जो आपका नेगेटिव है ये बिल्कुल ही धनात्मक होगा, पॉजिटिव होगा। यही तो पूरे KABIR के संदेश है शुरू से अंत तक। तो अगर सप्तक हमें मंद, मध्य और तार सप्तक के बाद अगर लगाना है तो हम फिर गायन में आना पड़ेगा। और गायन भी कहाँ से? और ये सप्तक, तार सप्तक के ऊपर कितने लगाते हैं गायक? अभी देखिए, हो सकता है यहाँ पे गायन का कार्यक्रम चले और जब वो गायक बोलेगा ना, कहो KABIR कहो भाई साधो, तो आप देखिएगा उसकी पीछ कहाँ तक जाती है, बिल्कुल KABIR को छू के तब वापस आता है। अभी मैं देख रहा था यहाँ पे एक यंत्र दौड़ रहा था, लेकिन वो यंत्र कहीं ना कहीं उसको चलाने वाले व्यक्ति के रिमोट से कंट्रोल्ड था, उसके बाहर नहीं था। अगर बैटरी उसकी फेल कर जाती तो वो गिर जाता, कंट्रोलर का कंट्रोल नियंत्रण अगर बाहर चला जाता तो भी वो गिर जाता, लेंस टूट जाता, लाखों का आइटम खराब हो जाता। और तीसरी चीज़, अगर उसकी बैटरी ही फुल्ली चार्ज नहीं होती तो भी वो बेकार हो जाता। KABIR ने यही तीन संदेश दिया है दोस्तों, और चौथा कोई संदेश नहीं दिया है। पहला, अपनी बैटरी हमेशा चार्ज रखिए।
मतलब अपने पूरी वर्ण, वाणी और कर्मों में धनात्मक ऊर्जा का संचार रखिए, नकारात्मकता को आने ना दीजिए, चाहे वो धर्म से संबंधित हो, चाहे वो जात से संबंधित हो, चाहे वो वित्त से संबंधित हो। अपने चित्त को शुद्ध रखिए, अन्यथा गिर जाएंगे। गिर जाएंगे तो उठाने वाला फिर उठना पड़ेगा आपको। और कैसे उठेंगे? उठेंगे तो फिर वही वर्णमाला पढ़ के उठेंगे जो संविधान साहब ने दिया है, जो संविधान साहब ने बनाया था, उस संविधान से परे इस विश्व का कोई भी संविधान नहीं है। जब कोई देश आकार लेता है, जब कोई प्रदेश आकार लेता है, जब कोई सभ्यता संस्कार या कोई सभ्यता आकार लेती है, तो वो आकार जब लेती है तो वो सभ्यता या वो देश, वो समाज या वो प्रदेश तभी सफल होता है जब वो KABIR के बताए हुए रास्तों पर, उसके बनाए हुए संविधान पर चलकर आगे बढ़ता है। हम सभी जानते हैं कि सत्य, निष्ठा, ईमानदारी, लगन, भाईचारा सब कुछ होना चाहिए। मैं पिछली बार आया था तो यहाँ पे एक मैनेजमेंट का एक मॉडल दिया था, BMRED। मुझे आज एक मॉडल याद आ रहा है क्योंकि समय सिर्फ 5 मिनट का मेरे पास है, कि एक लूथर गुलिक थे, उन्होंने किताब में लिखा है, my experiment with management में लिखा है पोस्ट कोर्ब, और उन्होंने वहां KABIR को कोट किया है। अब आप सोचिए, लंदन में KABIR कोट हो गए। क्या कहा उन्होंने कि मैंने प्रबंधन की, सर मैंने प्रबंधन की परिभाषा बनाई और वो कहां से ली? KABIR के विचारों से ली। कैसे बनी? जीवन का प्रबंधन, जीवन को चलाने का प्रबंधन, घर को चलाने का प्रबंधन, समाज में एक दूसरे से मिलने जुलने का प्रबंधन, और हम किसको मानते हैं अपना देवता, इसका भी प्रबंधन। आप मूर्ति पूजा पे विश्वास रखते हैं, आप अपने तन को खूब अच्छे अच्छे साबुन से, डव से खूब धोते हैं, पेस्ट करते हैं, तमाम तरह के आप कह सकते हैं पैक्स आते हैं आजकल, चंदन का, लोटस का, गोल्ड का, सिल्वर का, पूरा चेहरे में लगाते हैं दूल्हा बनने के लिए, दुल्हन बनने के लिए, शादी ब्याह में जाने के लिए। KABIR क्या कहते हैं? अंदर साफ करो, अंदर अंदर जो तेरे अंदर है, ये अंतरात्मा है ना, जो ये मिट्टी है, ये मिट्टी है, इस पे जितना साबुन रगड़ रहे हो ये मिट्टी है, मिट्टी पे साबुन रगड़ रहे हो। अपने अंदर को साफ करो, अपना अंतर मन साफ करो, अपनी भावनाओं को साफ करो। यही इन संतों का संदेश है। तभी कोई सभ्यता, तभी कोई देश, तभी वो हिंदुस्तान, तभी कोई राज्य आगे बढ़ सकता है, तभी कोई घर आगे बढ़ सकता है। एक रामायण में एक जगह कहा गया है, वो शायद वो KABIR का ही संदेश है कि जहाँ सुमति तहाँ संपत्ति नाना और जहाँ कुमति तहाँ विपत्ति निधाना। तो ये जो सुमति वर्ड है, KABIR क्या कहते हैं, अंदर साफ करो। अगर आपका अंदर अंतर्मन अंदर आपका साफ है तो बाहर की दुनिया को धुलने की कोई आवश्यकता नहीं है। सिर्फ और सिर्फ आपके अंदर सुगंध ही रहेगी, दुर्गंध कभी भी नहीं आ सकती है। पोस्ट कोर्ब जब लूथर गुलिक ने कहा तो उन्होंने कहा प्लानिंग, ऑर्गेनाइजेशन, थोड़ा इंग्लिश भी यूज कर लेना हूं, planning, organisation, POS, staffing, D direction, CO coordination, C control. क्या कहा उन्होंने कि आपका जीवन, उनके बीजक को देखिए, साखी सबद रमैनी, मैंने खूब पढ़ा है। मेरे पास देवेंद्र जी जब आते हैं तो हम एक घंटा अपने सब्जेक्ट मैटर को छोड़ देते हैं और सिर्फ एक घंटा हम लोग सिर्फ कबीरमय हो जाते हैं, जिसमें साहब हमारे चैम्बर से जाते हैं या हम उनसे बिछड़ते हैं तो लगता है शायद KABIR हमसे बिछड़ रहा है। एक कंपन पैदा होती है, एक बिछुड़न का दर्द आता है। क्या है? नियोजन। जीवन आपका नियोजित होना चाहिए। समर्पित कर दो सब KABIR को, सब समर्पित कर दो, साहब KABIR, साहब बंदगी। अभी देखिएगा सुखचंद राम साहब एक करिश्मा करेंगे आपके अंदर, साहब बंदगी। आप लाइए ना, एक बार बोलिए हमारे साथ, बोलिए साहब बंदगी, साहब बंदगी, साहब बंदगी। नियोजन, नियोजित, हर चीज में नियोजन, बैलेंस्ड, एकदम संतुलित तरीके से। जब गुरुवर को समर्पित कर दिया तो भूल जाइए कोई कष्ट, कोई शारीरिक कष्ट हो, कोई मानसिक कष्ट हो, कोई आर्थिक कष्ट हो, भूल जाइए, दिया उसी ने है, वही आपको उबारेगा। नियोजित तरीके से गुरु अगर माना है तो गुरु को मानिए, संगठित रहिए। यहाँ पे अभी पासवान साहब ने, आदरणीय पासवान साहब ने कहा ना, इतना बड़ा हुजूम हमने पहली बार देखा है, संगठित हुजूम। ये संगठन आपका दिखना चाहिए। जब हमारे गुरुवर आपको बुलाएं, ये तो आपका सालाना प्रोग्राम है जिसमें आप ऐसे ही आते हैं, अपने गुरु से मिलने आते हैं। ऐसे भी जब वो पुकारें आप आइए, संगठन, संगठित होइए। और जो हमारे KABIR दास ने जो अपना संविधान दिया था, वो एक एक व्यक्ति यहाँ जो बैठा वो एक एक संत के बराबर है। आप जिस समाज में से आए हैं उस समाज में KABIR के उन वचनों को, उन कर्मों को, मैं कहता आंखन की देखी, ये सुनाइए, बताइए। वो जो एक भक्ति मार्ग था, अभी सर आपको बताएंगे, वो भक्ति मार्ग था। कॉकस से बाहर आइए, उसके चंगुल से बाहर आइए, समर्पण भाव से समर्पित हो जाइए। क्या बोला अभी गुरुजी ने, बोला ना यहाँ पे PARAKH SANSTHAN, तो आप PARAKH SANSTHAN के अमूल्य धरोहर हैं, आप उसके हीरे हैं। यहाँ अगर 10,000 लोग बैठे हैं और हिंदुस्तान के कोने कोने से आप आए हैं, तो आप 10,000 संत हैं जो यहाँ से जो आप बटोर के ले जा रहे हैं वहां पे आप फैलाइए।
घर में जब आप अपना स्वयं निर्माण करेंगे, घर का निर्माण करेंगे, बहू, बेटी, माता, पिता, दोस्त, सगे संबंधी, गुरु, ज्ञान और अपना वो साहब, ध्यान रखिए सुबह से लेकर शाम तक, सो के उठने से लेकर निद्रा अवस्था में पहुंचने तक समन्वयन होना चाहिए इनके बीच। इसको बोलते हैं स्टाफिंग बोलते हैं हम लोग। क्या है, उनके साथ हमें अपना मधुर वाणी का प्रयोग करना है। कहा गया कभी ना, ऐसी वाणी बोलिए मन का आपा खोए, आपन अपने को भी शीतल करे और दूसरों को भी शीतल करे और आपों शीतल होए। तो बस शीतलता को ध्यान रखिए, निर्देशन होना चाहिए। आप यहाँ आए हैं, एक लक्ष्य को प्राप्त करने आए हैं। हर वर्ष आप यहाँ पे आते हैं और यहाँ पे बीसों हजार लोग अपने लक्ष्य को प्राप्त करके फिर वो घर जाते हैं। तो वो जो लक्ष्य आप प्राप्त करके गए हैं उसको आप अपने जीवन में उतारने का प्रयास भी करें। सिर्फ KABIR ने कहा है कि मेरी बंदगी ना करो, मैंने जो कहा है उसे अपने जीवन में चिरतार्थ करके उतार के दिखाओ, तो तुम सच्चे KABIR के भक्त बनोगे, तुम सबसे सच्चे KABIR कहलाओगे, तुम्हारे अंदर वो KABIR का एलिमेंट हो जाएगा। हम एक बात कर रहे थे एक बार देवेंद्र साहब से, तो मैंने बताया कि बचपन से लेके आज तक KABIR से मेरा कई बार साक्षात्कार हुआ है। कभी वो नर रूप में, कभी वो नारी रूप में, कभी ऐसे रूप में कि वो मिला और बिछड़ गया। ऐसे ही एक इवेंट देवेंद्र साहब ने भी बताया कि यहाँ एक साहब आते थे, हिमालय से आते थे, उनके अंदर भी KABIR था। और कोऑर्डिनेशन, समन्वयन बहुत ज़रूरी है। आप जिस तरीके से यहाँ बैठे हैं, कोई पुलिस फोर्स नहीं है, कोई यहाँ बाउंसर नहीं है, लेकिन जिस समर्पित भाव से, जिस ओतप्रोत भावना से आप यहाँ पे बैठे हैं, ये समन्वयन यहाँ और बाहर हर जगह होना चाहिए। अंततः मैं यही कहूँगा कि आए हैं तो जाएंगे राजा रंक फकीर, आए हैं तो जाएंगे राजा रंक फकीर, एक सिंहासन चढ़ी चले एक बंधे जंजीर, एक बंधे जंजीर।
बहुत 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 धन्यवाद पवन जायसवाल जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
कैसा लगा?